हेलो मेरे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। कैसे हैं आप सब? Class 10th की बेटा हम बात कर रहे थे इस Uqaab 1.0 वाले बैच में, जहां पे आपको फ्री ऑफ कॉस्ट हमारे YouTube लेक्चर्स मिलेंगे और वो भी कंटेंट एकदम बढ़िया, और प्लस बेटा आपको हमारे बेटा lecture नोट्स मिलेंगे विद इन फ्यू डेज, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। जहां पे बच्चों की पढ़ाई की बात है वहां बेटा हम हर दम हर पल आपके लिए हाजिर है। मेरे बच्चे आज हम Class 10th की बात lecture नंबर 14 में करेंगे एक और ग्लैंड के साथ, द ग्लैंड ऑफ इमरजेंसी। मेरे बच्चे हम चैप्टर जो पढ़ रहे हैं that is control and coordination. इस चैप्टर में दो टॉपिक्स हमें मिलते हैं। जो पहला टॉपिक है that is बेटा हाँ कौन सा, Coordination इन एनिमल्स, और दूसरा जो टॉपिक है coordination in plants. Coordination in animals हम पढ़ रहे हैं और लास्ट के कुछ लेक्चर्स बचे हुए हैं। और अल्लाह पाक ने इंसानों में Coordination के लिए दो सिस्टम्स रखे हैं, एक है नर्वस सिस्टम पढ़ लिया, जो दूसरा सिस्टम है दैट इज एंडोक्राइन सिस्टम। मेरे बच्चे हम एंडोक्राइन सिस्टम के एंडोक्राइन ग्लैंड्स पढ़ रहे हैं। जो पहला एंडोक्राइन ग्लैंड है पाइनियल ग्लैंड, जो दूसरा है हाइपोथैलेमस ग्लैंड, जो तीसरा है पिट्यूटरी ग्लैंड, नेक्स्ट है थायराइड ग्लैंड, नेक्स्ट है पैराथायराइड ग्लैंड, उसके बाद है थाइमस ग्लैंड, उसके बाद है पेनक्रियास। और मेरे बच्चे आज हम एक और ग्लैंड की बात करेंगे, जरा बता दो कौन हो सकता है, वो है Adrenal Gland. मेरे बच्चे याद रखिएगा जितने भी आज तक हमने ग्लैंड्स पढ़े डिटेल से पढ़े, एंट्रेंस के ऑब्जेक्टिव सॉल्व किए। और अच्छी बात यह है, अच्छी बात यह है मेरे बच्चे, आपको पता है अच्छी बात क्या है, वो ये है कि हम तो इनको डिटेल से पढ़ रहे हैं और आज हम सिर्फ एक ग्लैंड की बात करेंगे, दैट इज बेटा gland of emergency, that is adrenal gland. कौन सा है? Adrenal gland. समझेगा बच्चा मेरा, आगे ले जाता हूं आपको सफर के साथ साथ आप भी हमारे साथ जुड़ के रहिए। मेरे बच्चे हम यहां पे लिखते हैं, हम यहां पे लिखते हैं, सुनिएगा लिखते क्या है। मैं यहां पे लिखता हूं एक और ग्लैंड, दैट इज बच्चे मेरे Adrenal Gland. कौन सा है? मैं लिखूंगा A D R E N A L. चाहे मैं Adrenal Gland की बात करूं या इसी का बेटा मैंने एक और नाम रखा है, वह है सुप्रारीनल ग्लैंड, सुप्रारीनल ग्लैंड। चाहे सुप्रारीनल ग्लैंड बताए या मेरे बच्चे इसी का नाम है हाँ gland of emergency, gland of emergency. बिल्कुल बच्चा E M E R G E N C Y, emergency, बिल्कुल आप सही सुन रहे हैं।
सबसे पहले सर होता कहां पे है ये, देखिएगा मेरा बच्चा एंडोक्राइन सिस्टम जो बार बार आप देख रहे थे, मुझे बताइए ना आप, मुझे बताइए आप मेरे बच्चे, मैं आपको यहां पे Adrenal Gland आपको दिखाता हूं। देखिए पाइनियल ग्लैंड, आगे हाइपोथैलेमस ग्लैंड, नीचे पिट्यूटरी ग्लैंड, गर्दन में थायराइड ग्लैंड, इसी में पैराथायराइड ग्लैंड, फिर चेस्ट में थाइमस ग्लैंड और यहां पे पेनक्रियास ग्लैंड है, है। अब सुनो, जो हमारी किडनी है, यह है बेटा दो किडनीज, किडनीज के ऊपर कैप जैसी होती है, कैप जैसी होती है, किडनीज के ऊपर एक टोपी जैसी होती है। बेटे मेरे, इसी टोपी का नाम है Adrenal Gland या एड्रीनल्स, क्या बोलते हैं, इसी का नाम है Adrenal Gland. तो इसी की बात आज हमने करनी है। किसकी बात करनी है हमें? तो बच्चे मेरे इसी Adrenal Gland की बात करनी है। तो सबसे पहले मैं आपको बताऊं Adrenal Gland की लोकेशन, लोकेशन समझिएगा बच्चे मेरे, मैं लिखता हूं लोकेशन। किसकी लोकेशन? Adrenal Gland की लोकेशन कहां पे होता है, कहां पे एड्रीनल ग्लैंड्स होता है? On the top of both kidneys, दोनों किडनीज के ऊपर से एक कैप जैसी होती है, उसी का क्या नाम है? Adrenal Gland. मैं लिखूंगा on the top of both kidneys, both K I D N E Y S, on the top of both kidneys कौन पाए जाते हैं? Adrenal Gland पाया जाता है। दोनों बेटा एड्रीनल, ये दो एड्रीनल ग्लैंड्स होते हैं कहां पे? किडनीज के ऊपर से। मिसाल के तौर पर यह है एक किडनी, यह है मिसाल के तौर पर दूसरी किडनी। किडनी के ऊपर यहां एक कैप जैसी होती है, इस किडनी के ऊपर कैप जैसी होती है, इस कैप का नाम है Adrenal Gland, इसका भी नाम है Adrenal Gland. दोनों को हम एड्रीनल ग्लैंड्स बोलेंगे या सुप्रारीनल ग्लैंड बोलेंगे या gland of emerg gland of emergency बोलेंगे। सर क्यों? क्योंकि बेटा इमरजेंसी के वक्त बहुत काम आते हैं। सर ठीक है इतना, मगर हमें तो ये बताइए, हमें तो ये बताइए, हमें इसकी पिक्चर दिखाइए। इससे पहले बेटा मैं आपको बताऊं, इससे पहले मैं आपको बताऊं बेटे मेरे अच्छे से समझेगा, जो Adrenal Gland होते हैं ना, Adrenal Gland, इनसे भी हार्मोन्स निकलते हैं। क्या? Adrenal Gland से भी हार्मोन्स निकलते हैं। बट ये रिमेंबर बच्चा मेरा, मिसाल के तौर पर यह है एक इंसान की किडनी दो, हाँ किडनीज के ऊपर जो कैप होती है इसका क्या नाम है? Adrenal Gland. अच्छे से समझेगा बच्चे मेरे, अच्छे से समझेगा, देखो अच्छे से समझेगा। जो Adrenal Gland होता है ना, एड्रीनल Adrenal Gland के हमने दो हिस्से किए हैं। कितने हिस्से? Adrenal Gland के भी हमने दो हिस्से किए हैं। जो ऊपर वाला हिस्सा है इसको हम बोलते हैं adrenal medulla, adrenal adrenal medulla, M E D U L L A, adrenal medulla. जो अंदर वाला हिस्सा है इसको हम बोलते हैं, हाँ ये सॉरी, ऊपर वाले हिस्से को हम बोलते हैं एड्रीनल कॉर्टेक्स, एड्रीनल, एड्रीनल कॉर्टेक्स, सॉरी बेटा एड्रीनल कॉर्टेक्स, और जो बीच वाला होता है इसका क्या नाम है? Adrenal medulla, adrenal M E D U L L A. सुनो बच्चा क्या मतलब, मैंने आपको बताया जो किडनीज के ऊपर जो कैप जैसी होती है इसका क्या नाम है? इसका नाम है Adrenal Gland. Adrenal Gland के हमने बेटा दो जोन्स निकाले हैं, दो लेयर्स होते हैं वहां पे, आप ऐसे समझे दो लेयर्स। जो ये वाला एरिया होता है, जो ये वाला एरिया होता है, ये वाला एरिया, ठीक है, ये वाला जो एरिया होता है इसका क्या नाम है? इसका जो ये वाला एरिया होता है इसका बेटा नाम होता है एड्रीनल कॉर्टेक्स। क्या नाम है? इसका नाम है एड्रीनल कॉर्टेक्स। ये वाला जो सफेद व्हाइट है इसका नाम है एड्रीनल कॉर्टेक्स। जो बेटा फिर ये अंदर ये वाला होता है इसका क्या नाम है? ये है बेटा एड्रीनल मेड्यूला। हाँ देखो तो ये किडनी है, किडनी के ऊपर Adrenal Gland है, Adrenal Gland के दो जोन्स हैं, दो लेयर्स हैं, ऊपर एक लेयर ये वाली लेयर, इसका क्या नाम है? एड्रीनल, इसका नाम है बेटा मेरा, इसका नाम है एड्रीनल कॉर्टेक्स। और जो नीचे वाला एरिया होता है इसका क्या नाम है? एड्रीनल मेड्यूला। हाँ एड्रीनल कॉर्टेक्स से भी हार्मोन्स निकलते हैं, एड्रीनल मेड्यूला से भी हार्मोन्स निकलते हैं। रिमेंबर मेरे बच्चे, टोटल में पांच हार्मोन्स निकलते हैं टोटल में, adrenal cortex as well as adrenal medulla से टोटल में पांच हार्मोन्स निकलते हैं, ठीक है। हाँ तीन हार्मोन्स एड्रीनल कॉर्टेक्स से निकलते हैं और दो हार्मोन्स एड्रीनल मेड्यूला से निकलते हैं। और तमाम के तमाम पांचों हार्मोन्स को बोलते हैं क्या? एड्रीनल, हाँ ये तो पांचों हार्मोन्स को हम बोलते हैं एड्रीनल हार्मोन्स। बट जो एड्रीनल कॉर्टेक्स से जो हार्मोन्स निकलते हैं उनको बच्चे मेरे हम बोलते हैं क्या? उनको हम बोलते हैं कॉर्टिकल हार्मोन्स या कॉर्टिकॉइड्स। क्या बोलते हैं? कॉर्टिकॉइड्स या कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स बोलते हैं। अभी बताऊंगा। जो अंदर मेडुला से निकलते हैं उनको हम बोलते हैं मेडुलरी हार्मोन्स। क्या बोलते हैं? मेडुलरी हार्मोन्स बोलते हैं। मैं आपको बेटा पहले पहले मैं आपको इसकी पिक्चर दिखाता हूं। देखिए बच्चा मेरा, ये है Adrenal Gland, अच्छे से देखिएगा, ये है बेटा Adrenal Gland. देखो ये है Adrenal Gland, Adrenal Gland, ये है किडनी बेटा, किडनी के ऊपर ये कौन है? ये ये वाला एरिया कौन है? ये है बेटा मेरा, हाँ Adrenal Gland, ये है Adrenal Gland. ये ये वाला कौन है? ये है बच्चे मेरे Adrenal Gland. Adrenal Gland को मैंने बाहर निकाला। Adrenal Gland के दो जोन्स होते हैं ना, दो जोन्स होते हैं। एक ये वाला जो एरिया होता है, ये वाला जो एरिया है, इस वाले एरिया का क्या नाम है? कॉर्टेक्स। इस वाले एरिया का नाम है कॉर्टेक्स। जो सेंटर में ये ब्राउन कलर का होता है इसका क्या नाम है बेटे? इसका नाम है मेडुला। ये है एड्रीनल कॉर्टेक्स, जो ये है एड्रीनल कॉर्टेक्स, और सेंटर वाला क्या है? एड्रीनल मेडुला। बेटा इस एड्रीनल कॉर्टेक्स से भी हार्मोन्स निकलते हैं और रिमेंबर उन हार्मोन्स को हम क्या बोलते हैं? कॉर्टिकॉइड्स बोलते हैं। तीन हार्मोन्स निकलते हैं और एड्रीनल मेडुला से भी बेटा दो हार्मोन्स निकलते हैं, उनको हम क्या बोलते हैं? मेडुलरी हार्मोन्स। तो बच्चे मेरे मैं आपको यही आप बोलूंगा, मैं आपको यहां पे अब यही बेटा लिखूंगा कि जो ये समझेगा समझेगा। मैं नई स्लाइड बेटा बना लेता हूं कि जो Adrenal Gland है, मैं यहां पे लिखूंगा बच्चे मेरे A D R E N L. जो Adrenal Gland है, Adrenal Gland के बच्चे मेरे कितने हिस्से होते हैं? हाँ दो हिस्से होते हैं। एक पहला कौन सा हिस्सा है?
उसका नाम है एड्रीनल कॉर्टेक्स। क्या नाम है उसका बच्चे मेरे? नाम होता है adrenal cortex, A D R E N L, adrenal cortex होता है। जो दूसरा हिस्सा होता है उस दूसरे हिस्से का क्या नाम है? दूसरे हिस्से का बेटा मेरा नाम होता है एड्रीनल मेडुला। क्या नाम है? A D R E N L, adrenal medulla, M E D U L L A, adrenal medulla. मुझे बताइए एड्रीनल कॉर्टेक्स से बच्चे मेरे, एड्रीनल कॉर्टेक्स जो होता है इससे कितने हार्मोन्स निकलते हैं? मैं इसकी बात कर रहा हूं। जो एड्रीनल कॉर्टेक्स है, ये वाला एड्रीनल कॉर्टेक्स, ये वाला, इस एड्रीनल कॉर्टेक्स से कितने हार्मोन्स निकलते हैं बेटा? रिमेंबर, बात को गौर से समझो, जो एड्रीनल कॉर्टेक्स है ना, इससे जितने भी हार्मोन्स निकलते हैं, जितने भी हार्मोन्स, उन हार्मोन्स को हम बोलते हैं कॉर्टिकॉइड्स। क्या बोलते हैं? कॉर्टिकॉइड्स या कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स। क्यों? क्योंकि जो एड्रीनल कॉर्टेक्स से जो हार्मोन्स निकलते हैं वो हार्मोन्स बेटा कोलेस्ट्रॉल से, चर्बी से, कोलेस्ट्रॉल से वो हार्मोन्स बने होते हैं। That's why बेटा उन हार्मोन्स को हम बोलते हैं एड्री ये कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स। क्या बोलते हैं? कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स। क्यों? क्योंकि स्टेरॉइड का मतलब होता है जो ये कोलेस्ट्रॉल से बना होता है। तो मैं आपको यही बताऊं कि बेटा मेरा जो एक किडनी के ऊपर से जो कैप होती है Adrenal Gland, Adrenal Gland की जो ऊपर वाली लेयर है एड्रीनल कॉर्टेक्स, कॉर्टेक्स से बेटा जितने भी हार्मोन्स निकलते हैं वो हार्मोन्स कोलेस्ट्रॉल से बने होते हैं। इसलिए उन हार्मोन्स को बच्चे मेरे हम क्या बोलते हैं? इन हार्मोन्स को हम बोलते हैं कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स। इसका मतलब जो Adrenal Gland है बेटा ये क्या करता है? हाँ, ये सिक्रीट करता है, सिक्रीट करता है cortico corticosteroids, corticosteroids, corticosteroids hormone. ये क्या करता है? सिक्रीट कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स। बेटा कितने? बेटा ये तीन, हाँ थ्री कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स, थ्री कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स, ये बेटा तीन कॉर्टिकोस्टेरॉइड हार्मोन सिक्रीट करता है। यानी कि कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स का मतलब वो हार्मोन्स जो कोलेस्ट्रॉल से बने होते हैं। अच्छा, ये एड्रीनल कॉर्टेक्स कितने कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स निकालता है? तीन कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स निकालता है। एक वाले कॉर्टिकोस्टेरॉइड का, एक पहला जो कॉर्टिकोस्टेरॉइड है उसका बेटा नाम होता है मिनरलोकॉर्टिकॉइड, मिनरलोकॉर्टिकॉइड या मिनरलोकॉर्टिकोस्टेरॉइड बोलो या मिनरलोकॉर्टिकॉइड बोलो। और जो दूसरा हार्मोन ये निकालता है, कौन कौन कौन? एड्रीनल कॉर्टेक्स, उसका नाम है बेटा ग्लूकोकॉर्टिकॉइड्स या ग्लूकोकॉर्टिकोस्टेरॉइड्स भी बोल सकते हैं। और जो तीसरा हार्मोन बेटा मेरा एड्रीनल कॉर्टेक्स निकालता है उसका नाम है बेटा, हाँ उसका नाम है गोनाडोकॉर्टिकॉइड्स। क्या? गोनाडो कॉर्टिकॉइड्स, गोनाडोकॉर्टिकॉइड्स बोलो या बेटे मेरे इन्हीं का नाम है सेक्स कॉर्टिकॉइड, सेक्स कॉर्टिकॉइड्स के नाम से भी आप पुकार सकते हैं। समझ में आया मैं क्या आपको बता रहा हूं? हाँ, ये कौन है? किडनी। किडनी के ऊपर cap, adrenal gland. Adrenal gland के कितने जोन्स होते हैं, कितने रीजन्स होते हैं, कितने बेटा लेयर्स होते हैं? दो, ऊपर वाली एड्रीनल कॉर्टेक्स, ये एड्रीनल कॉर्टेक्स, बीच वाली ये नीचे वाली, अंदर वाली एड्रीनल मेडुला। जो ये एड्रीनल कॉर्टेक्स है, एड्रीनल कॉर्टेक्स में बेटा हार्मोन्स बनते हैं, बट वो हार्मोन्स फैट से बने होते हैं, कोलेस्ट्रॉल से बने होते हैं, इसीलिए उन हार्मोन्स को जो बेटा एड्रीनल कॉर्टेक्स में बनते हैं उन हार्मोन्स का नाम है कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स। कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स उनको हम बोलते हैं। तो बच्चा मेरा बात यह है कि इस एड्रीनल कॉर्टेक्स से कितने कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स निकलते हैं? मैं बोलूंगा तीन किस्म के, तीन प्रकार के, तीन टाइप्स के कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स हार्मोन्स निकलते हैं इस Adrenal Gland से। कौन कौन? एक का नाम है, एक का नाम है मिनरलोकॉर्टिकॉइड्स, कहां से निकलता है? एड्रीनल कॉर्टेक्स से। दूसरे का नाम है ग्लूकोकॉर्टिकॉइड्स, कहां से निकलता है? एड्रीनल कॉर्टेक्स से। तीसरे का नाम है गोनाडोकॉर्टिकॉइड्स या सेक्स कॉर्टिकॉइड्स, कहां से निकलता है? एड्रीनल कॉर्टेक्स से। इसका मतलब जो एड्रीनल कॉर्टेक्स है इससे बेटा मेरा तीन प्रकार के हार्मोन्स निकलते हैं, मिनरलोकॉर्टिकॉइड्स, ग्लूकोकॉर्टिकॉइड्स और सेक्स कॉर्टिकॉइड्स। सेक्स कॉर्टिकॉइड्स का नाम है गोनाडोकॉर्टिकॉइड्स। अब समझेगा बेटा मेरा। इसी तरह मेडुला से भी हार्मोन्स निकलते हैं, बट वो हम बाद में देखेंगे। पहले हम देंगे कि जो Adrenal Gland है, सॉरी एड्रीनल कॉर्टेक्स है, Adrenal Gland का एड्रीनल कॉर्टेक्स, इससे बेटा जो तीन हार्मोन्स निकलते हैं, कौन कौन सा? एक निकलता है, एक निकलता है मिनरलोकॉर्टिकॉइड्स। ये मिनरलोकॉर्टिकॉइड्स क्या करता है सुनो बेटा, मैं आपको यहां पे ऐसे यहां पे डायग्राम से शो करूं, मैं आपको बेटा डायग्राम से शो करूं। मिसाल के तौर पर, मिसाल के तौर पर बच्चे मेरे, ये एक इंसान की किडनी है, क्या है? किडनी है, और किडनी के ऊपर बेटे मेरे ये कैप जैसी है, इस कैप का क्या नाम है? Adrenal gland. Adrenal gland का जो ऊपर वाला हिस्सा होता है, जो ऊपर वाला हिस्सा होता है, ये वाला हिस्सा, ये वाला जो हिस्सा होता है, इसका क्या नाम है बोलो? वेरी गुड, इसका नाम है adrenal cortex. Very good very good very good. अब सुनो, इसका नाम है एड्रीनल कॉर्टेक्स। मुझे बताओ जो एड्रीनल कॉर्टेक्स है, एड्रीनल जो कॉर्टेक्स है, इस एड्रीनल कॉर्टेक्स से हार्मोन निकलता है कब? सुनो, यह है बेटा इंसान की खून की नाली, गौर फरमाइए बेटा, यह है इंसान की खून की नाली। चलो, यह है इंसान की खून की नाली, ठीक है, क्या है? खून की नाली। सुनो, अगर बेटा इंसान, मैंने आपको परसों भी बोला है कि हमारे ब्लड में बहुत सारी चीजें रहती है, अगर बेटा इंसान का जो ब्लड है इसमें सोडियम होना चाहिए, Na पॉजिटिव का मतलब होता है सोडियम, इसका क्या नाम है? सोडियम। बेटा सोडियम बहुत इंपॉर्टेंट हमारे ब्लड में है।
हमारे ब्लड में बेटा सोडियम होना चाहिए। क्या होना चाहिए? सोडियम एक बेटा मिनरल है। मिनरल का मतलब बेटा ये यानी कि मिनरल का मतलब होता है जैसे बेटा सोडियम है, पोटेशियम है, ठीक है, ये मिनरल्स है। बेटा रिमेंबर हमारे ब्लड में जो सोडियम है ये ये रहना चाहिए और एक नॉर्मल रेंज में रहना चाहिए। अगर बेटा सोडियम कम हो गया, अगर हमारे ब्लड में क्या हो गया, सोडियम कम हो गया, आपको पता है उसी वक्त बेटा इस Adrenal Gland का जो एड्रीनल कॉर्टेक्स है, इस एड्रीनल कॉर्टेक्स से बेटा एक हार्मोन निकलता है। क्या निकलता है? एक हार्मोन निकलता है और उस हार्मोन का बेटा नाम है मिनरलोकॉर्टिकॉइड। क्या नाम है? एम आई मिनरलोकॉर्टिकॉइड, कॉर्टिकॉइड निकलता है, क्योंकि नाम वहीं से अपनी कहानी बयान करता है कि मिनरल्स को रेगुलेट करना। इसका मतलब अगर एक इंसान के ब्लड में सोडियम लेवल कम हो गई, फिर क्या होता है कि जो किडनी के ऊपर Adrenal Gland है, Adrenal Gland का एड्रीनल कॉर्टेक्स जो है, एड्रीनल कॉर्टेक्स से एक हार्मोन निकलता है जिसका नाम है मिनरल कॉर्टिकॉइड। ये मिनरलोकॉर्टिकॉइड ब्लड में आता है और देखता है सोडियम कम हो गया, बेटा ये मिनरलोकॉर्टिकॉइड वापस जाता है किडनी के पास, किडनी को बोलता है ए किडनी शरीफ, क्या बोलता है? ए किडनी में आपका काम है सोडियम को एब्जॉर्ब करना, ब्लड से सोडियम को एब्जॉर्ब करना, ठीक है, क्या बोलते हैं बोमेन्स कैप्सूल से या जो नेफ्रॉन है उससे सोडियम एब्जॉर्ब करना। ए किडनी, मेरा नाम है मिनरलोकॉर्टिकॉइड, मैं एक हार्मोन हूं, मैं आपको ए किडनी में आपको बता रहा हूं कि मेरे ब्लड में सोडियम कम हो गया, ए किडनी तेरे अंदर बहुत आ, सोडियम है, तू काम कर, तू सोडियम दे दे। उसके बाद बेटा इस किडनी से सोडियम एब्जॉर्ब किया जाता है, ब्लड में डाला जाता है, ब्लड में डाला जाता है, ब्लड में डाला जाता है, तो सोडियम लेवल क्या हो जाता है, मेंटेन हो जाती है। इसका मतलब व्हेनेवर बेटा there is decrease in the sodium level in the blood, जब भी सोडियम लेवल ब्लड में डिक्रीज हो जाता है, then बेटा दिस हाँ एड्रीनल कॉर्टेक्स सिक्रीट से हार्मोन, एड्रीनल कॉर्टेक्स एक हार्मोन निकालता है, उसका नाम है मिनरलोकॉर्टिकॉइड। मिनरलोकॉर्टिकॉइड बेटा किडनी को बोलता है सोडियम दे दो, सोडियम दिया जाता है ब्लड को और ब्लड में सोडियम क्या रहता है, मेंटेन रहता है। समझ में आया? इसीलिए बेटा इस हार्मोन का नाम है mineralocorticoid, because it regulates minerals like sodium, like potassium, like calcium, like phosphorus. बिल्कुल बेटा इसी इसीलिए मैं मैं यहां पे लिखूं जो मिनरलोकॉर्टिकॉइड्स है बेटा ये क्या करता है, it regulates, it regulates minerals, minerals in the blood. ये बेटा ब्लड में क्या करता है, मिनरल्स को, हाँ, एंड is secreted, कब निकाला जाता है, and is secreted when sodium levels in the blood are low, जब हमारे ब्लड में सोडियम लेवल कम होती है, एड्रीनल कॉर्टेक्स से मिनरलोकॉर्टिकॉइड हार्मोन निकलता है। वो मिनरलोकॉर्टिकॉइड हार्मोन किडनी के पास जाता है, किडनी को बोलता है सोडियम दे दो, सोडियम वापस डाला जाता है ब्लड में। ब्लड में क्या रहता है? सोडियम बराबर रहता है। अब बेटा जो दूसरा हार्मोन इस एड्रीनल कॉर्टेक्स से निकलता है that is glucocorticoid. कहानी अपनी खुद बयान करता है ये वाला बेटा। सुनो, ये है हमारे पास, ये है बेटा हमारे पास किडनी, किडनी के ऊपर Adrenal Gland, Adrenal Gland का ऊपर वाला हिस्सा, इसका क्या नाम है? Adrenal cortex. एड्रीनल कॉर्टेक्स से मेरे बच्चे अच्छे से समझो, एड्रीनल कॉर्टेक्स से एक और हार्मोन निकलता है, यहां एक और हार्मोन निकलता है, उस हार्मोन का क्या नाम है? ग्लूकोकॉर्टिकॉइड। क्या निकलता है? G L U, glucocorticoid, glucocorticoid hormone. Remember, ये ग्लूकोकॉर्टिकॉइड हार्मोन कब निकलता है मेरे बच्चे? मैंने आपको परसों भी बोला कि हमारे पेनक्रिया से बहुत सारे हार्मोन्स निकलते हैं, इंसुलिन निकलता है, ग्लूकागॉन निकलता है, सोमैटोस्टैटिन निकलता है, पेनक्रियाटिक पॉलीपेप्टाइड निकलता है। बट रिमेंबर बेटा मेरा, ग्लूकोगॉन हार्मोन जो है ना, सेम उसका फंक्शन इस ग्लूकोकॉर्टिकॉइड जैसा होता है। जब बेटा हमारे ब्लड में जो ग्लूकोज है, अगर हमारे ब्लड में ग्लूकोज बेटा ग्लूकोज अगर हमारे ब्लड में डिक्रीज हो गया, क्या हो गया? डिक्रीज हो गया, उसी वक्त बेटा ये जो किडनी के ऊपर Adrenal Gland है, Adrenal Gland का जो एड्रीनल कॉर्टेक्स है, एड्रीनल कॉर्टेक्स एक हार्मोन निकलता है, उस हार्मोन का नाम क्या है? ग्लूकोकॉर्टिकॉइड। बेटा ये ग्लूकोकॉर्टिकॉइड हार्मोन आता है, ये बेटा ब्लड में जाता है, ब्लड में तूफान देखता है, ब्लड में इस ग्लूकोज लेवल को कम पाया जाता है। बेटा उसके बाद ये ग्लूकोकॉर्टिकॉइड हार्मोन क्या करता है बेटा मेरा, ये किडनी के पास जाता है और बाकी ऑर्गन्स के पास जाता है, मेनली किडनी के पास जाता है और किडनी को बोलता है ए किडनी शरीफ, क्या बोलता है? ए किडनी, आपको पता है मेरे ब्लड में ग्लूकोज कम हो गया है, अब मैं क्या करूं, मेरे मेरे ब्लड, मेरा जो इंसान है ये तो मर जाएगा, इसीलिए ए किडनी, मेरा नाम है ग्लूकोकॉर्टिकॉइड, ए किडनी तुम एक काम करो, तेरे अंदर जो नेफ्रॉन है उस वो नेफ्रॉन का काम है ग्लूकोज एब्जॉर्ब करना, ए किडनी मेरा नाम है ग्लूकोकॉर्टिकॉइड, तू काम कर ए किडनी, तुम ग्लूकोज को एब्जॉर्ब करो। और बेटा ग्लूकोज को एब्जॉर्ब ज्यादा ज्यादा किया जाता है और किस में डाला जाता है? ब्लड में डाला जाता है, जिसकी वजह से बेटा आपको अल्लाह की कसम है ग्लूकोज लेवल क्या हो जाएगी? ज्यादा हो जाएगी। इसका मतलब है whenever there is decrease in the glucose level in the blood, बेटा Adrenal Gland secretes a hormone known as glucocorticoid. ये ग्लूकोकॉर्टिकॉइड हार्मोन किडनी के पास जाता है, किडनी को बोलता है तुम एक क्या करो, तुम ग्लूकोज को ज्यादा ज्यादा एब्जॉर्ब करो। जब ग्लूकोज को ज्यादा एब्जॉर्ब किया गया, ग्लूकोज कहां पे डाला गया? ब्लड में, तो ब्लड में ग्लूकोज के लेवल मेंटेन हो जाती है। तो बेटा मैं हक के साथ लिख सकता हूं ना कि जो ग्लूकोकॉर्टिकॉइड है बेटा ये तब निकलता है when there is low से when there is low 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 glucose level in your blood. जब आपके ब्लड में ग्लूकोज लेवल्स कम होती है then what is secreted, क्या निकाला जाता है? ग्लूकोकॉर्टिकॉइड। तो मैं यही बेटा लिखूंगा कि जो ग्लूकोकॉर्टिकॉइड्स है बेटा, हाँ, it regulates, it regulates glucose, very good, glucose level in the blood, in the blood and is secreted, and is secreted when glucose levels are low in your blood. ठीक है, जब आपके ब्लड में ग्लूकोज लेवल कम होती है, कौन निकाला जाता है बेटा? ग्लूकोकॉर्टिकॉइड निकालता है। ग्लूकोज लेवल क्या करता है? मेंटेन करता है। एक और बात बेटा सुनो, जब इंसान को स्ट्रेस होता है, क्या होता है? स्ट्रेस होता है, परेशानी होती है, ठीक है, ज्यादातर बीवी की परेशानी होती है। जब इंसान को स्ट्रेस होता है, आपको पता है उस वक्त बेटा ये जो Adrenal Gland है, Adrenal Gland बेटा क्या निकालता है? Adrenal Gland एक हार्मोन निकालता है, उसका क्या नाम है? ग्लूकोकॉर्टिकॉइड। बेटा ग्लूकोकॉर्टिकॉइड हमारे ब्लड में फैल जाता है और बेटा ये क्या, इसीलिए इस ग्लूकोकॉर्टिकॉइड का नाम है स्ट्रेस हार्मोन। बेटा जितना ज्यादा ज्यादा ये ग्लूकोकॉर्टिकॉइड आपके ब्लड में है, इसका मतलब एक इंसान को उतनी स्ट्रेस लेवल ज्यादा है। इसका मतलब जिस इंसान को ज्यादा स्ट्रेस होता है उसके एड्रीनल कॉर्टेक्स से बेटा ज्यादा ज्यादा ग्लूकोकॉर्टिकॉइड निकलता है, उसके ब्लड में रहता है। अगर हमें इंसान की स्ट्रेस लेवल चेक करनी हो तो क्या देखना है? ब्लड टेस्ट करना है। ब्लड में अगर ग्लूकोकॉर्टिकॉइड ज्यादा है, इसका मतलब स्ट्रेस लेवल क्या है? ज्यादा है। एक और बेटा, इसको इम्यूनोसप्रेसिव भी एज समझा जाता है। इसका मतलब इम्यूनोसप्रेसिव का मतलब अगर हमें अपने इम्यून सिस्टम को स्टॉप कराना है, उसका काम बंद कराना है, तो बेटा आपको पता है ये ग्लूकोकॉर्टिकॉइड इंजेक्शन देना चाहिए। ज्यादातर बेटा जिस इंसान को एलर्जी होती है, एलर्जी का मतलब है इम्यून सिस्टम हाईली रिएक्टिव है, इम्यून सिस्टम ज्यादा ज्यादा काम करता है, उसीलिए इंसान को एलर्जी होती है। आपको पता है जिस इंसान को ज्यादा ज्यादा एलर्जी होती है तो बेटा डॉक्टर के डॉक्टर उसको एक इंजेक्शन रिकमेंड करता है। डॉक्टर बोलता है उस पेशेंट को ये ग्लूकोकॉर्टिकॉइड इंजेक्शन करो। जब उसने ग्लूकोकॉर्टिकॉइड इंजेक्शन किया तो इंसान को एलर्जी क्या होती है? कम होती है। समझ में आया? इसका मतलब ये बेटा इम्यूनोसप्रेसिव भी है, इम्यून सिस्टम को सप्रेस करता है, ठीक है। और बेटा स्ट्रेस के वक्त भी निकलता है, और कब निकलता है? ग्लूकोज लेवल जब कम होती है। तीसरा बेटा जो हार्मोन है जो इसी एड्रीनल कॉर्टेक्स से निकलता है, that is बेटा गोनाडोकॉर्टिकॉइड, या इसी का नाम है सेक्स कॉर्टिकॉइड। सुनो बेटा, आपने Class 8th में बेटा अगर आप एनसीईआरटी स्टूडेंट्स हैं वहां पे आपने बेटा पढ़ा होगा, आपने सुनो बेटा 10th class में भी आप पढ़ेंगे, क्या बात है। सुनो, एक इंसान जब टीन एज में आता है, टीन एज में बेटा अब उसमें चेंज आती हैं, उन चेंज को हम क्या बोलते हैं? Secondary sexual change. इंसान में बेटा यह रिप्रोडक्टिव सिस्टम डेवलप होता है, सेक्स सेल्स बनना शुरू होती है, फीमेल जो इसमें ब्रेस्ट डेवलपमेंट होती है, मेंस्ट्रुअल साइकिल है, पीरियड स्टार्ट हो जाते हैं, आवाज पतली हो जाती है, मर्दों में आवाज मोटी हो जाती है, गब्बर जैसी आवाज, और ये शोल्डर जो है मेल्स में ब्रॉड हो जाता है, फीमेल्स में नैरो हो जाता है। इन चेंजेस को जो बेटा टीन एज में आते हैं इनको हम बोलते हैं सेकेंडरी सेक्सुअल चेंज।
समझ में आया बेटा? सेकेंडरी सेक्सुअल चेंज में मदद कौन देता है? हाँ, सेक्स हार्मोन्स तो देते हैं, बट बेटा इसको मत भूलिएगा, ये गोनाडोकॉर्टिकॉइड ये एक ऐसा हार्मोन है बेटा, ये एक ऐसा हार्मोन है जो कहां से निकलता है? गए किडनी के ऊपर जो Adrenal Gland है, Adrenal Gland का जो एड्रीनल कॉर्टेक्स है, एड्रीनल कॉर्टेक्स से बेटा एक हार्मोन निकलता है। रिमेंबर बेटा, उस हार्मोन का क्या नाम है? उस हार्मोन का अच्छे से समझेगा, Adrenal Gland से एक हार्मोन निकलता है, उस हार्मोन का बेटे मेरे नाम क्या होता है? उसका नाम है गोनाडोकॉर्टिकॉइड। क्या नाम है? गोनाडो, गोनाडोकॉर्टिकॉइड, गोनाडोकॉर्टिकॉइड। ये कब निकलता है बेटा मेरा, अच्छे से समझिएगा। हमारे मेल्स के पास पहले से ही रिप्रोडक्टिव सिस्टम होता है, बट इस रिप्रोडक्टिव सिस्टम को डेवलप करना है, समझ आया? फीमेल्स के पास पहले ही रिप्रोडक्टिव सिस्टम है, उसको डेवलप करना है। डेवलपमेंट के लिए नो डाउट बेटा oestrogen hormone, progesterone hormone, testosterone, ये ऐसे हार्मोन्स है जो डेवलप कराते हैं। बट रिमेंबर बेटा मेरा, इसका भी सबसे बड़ा हाथ होता है। किसका? इस गोनाडोकॉर्टिकॉइड्स का भी बेटा बहुत बढ़िया हाथ होता है, इसका भी बेटा बहुत बढ़िया रोल होता है। इसलिए इसका क्या नाम है? सेक्स कॉर्टिकॉइड्स। इसका मतलब है जो ये गोनाडोकॉर्टिकॉइड्स है, आपको पता है कब निकलता है? मिसाल के तौर पर अच्छे से समझेगा बेटा, सुनो सुनो, ये है एड्रीनल कॉर्टेक्स। एक इंसान बेटा मैच्योर हो गया, एक इंसान टीन एज में आ गया, उस वक्त बेटा ये जो Adrenal Gland है, Adrenal Gland का जो ऊपर वाला एड्रीनल कॉर्टेक्स है, एड्रीनल कॉर्टेक्स से एक हार्मोन निकलता है, इस हार्मोन का क्या नाम है? गोनाडोकॉर्टिकॉइड, जीसी। और गोनाडोकॉर्टिकॉइड हार्मोन किसके पास जाता है? मेल्स के टेस्टीज के पास जाता है। मेल्स के टेस्टीज को बोलता है, क्या बोलता है कि मेल्स में सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टर्स डेवलप करो। बेटा अगर फीमेल है, फीमेल के एड्रीनल कॉर्टेक्स से गोनाडोकॉर्टिकॉइड हार्मोन निकलेगा, ये गोनाडोकॉर्टिकॉइड हार्मोन फीमेल के ओवरीज के पास जाएगा, ओवरीज को क्या बोलेगा कि फीमेल में सेकेंडरी सेक्सुअल चेंजेस लाओ। इसका मतलब है, इसीलिए बेटा इस हार्मोन का क्या नाम है? इसका नाम है गोनाडोकॉर्टिकॉइड, क्योंकि ऐसा हार्मोन है कि जो गोनेड्स पे, गोनेड्स का मतलब टेस्टीज एंड ओवरीज, ये गोनेड्स पे काम करता है और गोनेड्स को बोलता है, क्या बोलता है कि मेल्स और फीमेल्स में सेकेंडरी सेक्सुअल चेंज लाओ, रिप्रोडक्टिव सिस्टम डेवलप करो, मेल को मेल जैसी शान दे दो, फीमेल को फीमेल जैसी चेंजेस लाओ। इसीलिए बेटा इसका नाम है सेक्स कॉर्टिकॉइड्स भी। तो मैं सेक्स कॉर्टिकॉइड्स में मैं ऐसे यहां बेटा लिख सकता हूं, मैं सेक्स कॉर्टिकॉइड्स की डेफिनेशन यहां पे बच्चा मेरा ऐसे लिख सकता हूं, यहां पे लिख सकता हूं बेटा, हाँ, this hormone, this hormone, ये हार्मोन क्या करता है? This hormone is secreted during adolescence and it, ये क्या करता है? It develops सेकेंडरी सेक्सुअल चेंज। ये क्या करता है? सेकेंडरी सेक्सुअल चेंज डेवलप करता है। इसका मतलब बेटे मेरे रिमेंबर कि जो हमारी किडनी के पास, जो हमारी किडनी के पास Adrenal Gland है, Adrenal Gland का बेटा रिमेंबर Adrenal Gland का एड्रीनल कॉर्टेक्स जो है, यहां से जो हार्मोन निकलते हैं उन हार्मोन्स को हम बोलते हैं कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स। ये जो कॉर्टिकोस्टेरॉइड हार्मोन है ये बेटा तीन प्रकार के हैं, mineralocorticoid, glucocorticoid and gonadocorticoids. Why they are known as corticosteroids? Because ये हार्मोन्स बेटा फैट से बने हैं, कोलेस्ट्रॉल से बने हैं। अब बेटा बात चलेगी कि जो किडनी के ऊपर जो Adrenal Gland है, Adrenal Gland का जो एड्रीनल मेडुला है, ये वाला बेटा मेरा मेडुला जो Adrenal Gland का ये वाला एरिया होता है, ये वाला एरिया, इसका क्या नाम है? इसका नाम है बेटा एड्रीनल मेडुला। ये वाला जो एरिया है इसका क्या नाम है? इसका नाम है बेटे मेरे एड्रीनल मेडुला। क्या नाम है? ये है बेटा, इसका नाम है एड्रीनल मेडुला। समझो समझो बच्चे मेरे, अच्छे से गौर से बात को समझेगा, गौर फरमाए बेटा इधर की ओर। ये जो एड्रीनल मेडुला है बेटा मेरा, इससे भी दो हार्मोन्स निकलते हैं। कितने हार्मोन्स? इससे भी दो हार्मोन्स निकलते हैं, ठीक है। एक हार्मोन मैं यहां पे बेटा लिखूं, एक हार्मोन मैं अगर इस चीज को बेटा रब करूं, मैं अगर इस चीज को यहां पे रब करूं, समझेगा समझेगा, मैं इस चीज को यहां पे रब करता हूं, मैं लिखूंगा कि जो ये एड्रीनल मेडुला है बेटा मेरा, एड्रीनल मेडुला से ये वाला एड्रीनल मेडुला, ये वाला एड्रीनल मेडुला, इस एड्रीनल मेडुला से कितने हार्मोन्स निकलते हैं? दो हार्मोन्स निकलते हैं, रिमेंबर। बट जो एड्रीनल मेडुला है इसके हार्मोन्स बने होते हैं अमाइनो एसिड से। किससे? हाँ, इससे, इसके हार्मोन्स बेटा अमाइनो एसिड से बने होते हैं। किससे? अमाइनो एसिड से बने होते हैं। तो मुझे बताए एड्रीनल कॉर्टेक्स के जो हार्मोन्स हैं किससे बने हैं? कोलेस्ट्रॉल से। बट जो एड्रीनल मेडुला है इसके जो हार्मोन्स हैं वो बेटा बने होते हैं अमाइनो एसिड से। मैं यहां पे लिख सकता हूं, मैं यहां पे लिख सकता हूं एड्रीनल मेडुला जो है ना, हार्मोन्स ऑफ, मैं लिखूंगा hormones of adrenal medulla are made from, कहां से, कहां से, कहां से, कहां से? Amino acid. Very good, very good, amino acid. अच्छा ये किससे बने होते हैं बेटा? मैं अगर इसमें लिखूं hormones of, hormones of adrenal cortex are made from, कहां से? कोलेस्ट्रॉल, कोलेस्ट्रॉल, ठीक है। वो किससे बने हुए होते हैं? एड्रीनल मेडुला से बने होते हैं। अब बात बेटा इधर की ओर आप समझेगा, एड्रीनल मेडुला जो है ना, ये एड्रीनल मेडुला, इसके जो हार्मोन्स हैं बेटा, वो हार्मोन्स किससे बने होते हैं? वो हार्मोन्स अमाइनो एसिड से बने होते हैं। किससे? अमाइनो एसिड से।
पर बात यह है सर कितने हार्मोन्स यहां से निकलते हैं? दो किस्म के हार्मोन्स निकलते हैं। कितने? दो किस्म के हार्मोन्स यहां एड्रिनल मेडुला से निकलते हैं। पहला जो हार्मोन है, समझो, पहला जो हार्मोन है, पहला हार्मोन जो है ना, दूसरा हार्मोन, पहला जो हार्मोन यहां से निकलता है एड्रिनल मेडुला से, उसका नाम है नॉर एपिनेफ्रीन। क्या बोलते हैं उसका नाम है? Nor N O R, nor E P epi N E P nephrine, nor epinephrine. चाहे आप नॉर एपिनेफ्रीन बोलो या इसी का नाम है नॉर एड्रीनालिन। क्या बोलते हैं? नॉर एड एड्री नॉर एड्रीनालिन। और जो ये दूसरा हार्मोन एड्रीनल मेडुला से निकलता है उसका नाम है हाँ epinephrine, E P I epi N E P H R I N E, epinephrine बोलो, या इसी का बेटा एक और नाम है हाँ adrenaline, adrenaline hormone. Remember remember, बस आखिर बेटा चल रहा है इसका। सुनो गौर से बेटा बात को समझो। देखो जो ये आपके पास, जो आपके पास ये Adrenal Gland होता है, Adrenal Gland का एड्रीनल मेडुला जो है, एड्रीनल मेडुला से दो हार्मोन्स निकलते हैं। पहला जो हार्मोन है उस हार्मोन का क्या नाम है? नॉर एपिनेफ्रिन या नॉर एड्रीनालिन। दूसरा जो हार्मोन है उसका नाम है एपिनेफ्रिन या एड्रीनालिन। पर बात यह है जो एड्रीनल मेडुला से जो पहला हार्मोन निकलता है उसका क्या नाम है? नॉर एपिनेफ्रिन। मिसाल बेटा मैं आपको ऐसे समझाऊं, गौर फरमाओ यहां की ओर। मिसाल के तौर पर यहां बेटा खून की नाली है, यह है बेटा कौन? यह है खून की नाली। हाँ यह है बेटा मिसाल के तौर पर आर्ट आपका हार्ट, ए दिले नादा। अब सुनो, यह है बेटा किडनी, किडनी के ऊपर एक कैप है, इस कैप का क्या नाम है? इसका नाम है एड्रीनल कॉर्टेक्स। अच्छा सॉरी, इसका नाम है ये Adrenal Gland, Adrenal Gland का एड्रीनल कॉर्टेक्स, यह है एड्रीनल मेडुला। एड्रीनल मेडुला से बेटा एक हार्मोन निकलता है पहला, उसका नाम है नॉर एपिनेफ्रिन हार्मोन, यानी कि मैं लिखूंगा नॉर एपिनेफ्रिन हार्मोन, ठीक है ना, N E H, nor epinephrine hormone. ये नॉर एपिनेफ्रिन हार्मोन कब निकलता है? ये नॉर्मली कंटिन्यूअसली निकल रहा होता है और निकलना भी चाहिए, जिसमें नहीं निकलता उसमें प्रॉब्लम है। सुनो, नॉर्मली बेटा एड्रीनल मेडुला से एक हार्मोन निकलता है, उसका नाम है nor epinephrine hormone. Nor epinephrine hormone normally निकलता है, ब्लड में जाता है, ब्लड में सब कुछ मेंटेन रखता है, ब्लड प्रेशर मेंटेन रखता है। ये नॉर एपिनेफ्रिन हार्मोन हार्ट के पास जाता है, हार्ट को क्या बोलता है? ए हार्ट नॉर्मली धक धक करो, नॉर्मली बीटिंग करो, समझ आया ना, ब्लड प्रेशर नॉर्मल रखो, पल्स रेट नॉर्मल रखो। इसका मतलब अगर हमारा ब्लड नॉर्मल रहता है, सॉरी उसमें ब्लड प्रेशर नॉर्मल है, पल्स रेट नॉर्मल है, हार्ट रेट नॉर्मल है, हार्ट बीटिंग नॉर्मल है, ये सब कौन करता है? ये एक हार्मोन करता है जिसका नाम है नॉर एपिनेफ्रिन हार्मोन, इसी का नाम है नॉर एड्रेनालिन हार्मोन। ये ये कहां से निकलता है? एड्रिनल मेडुला से निकलता है। तो बेटा मैं इसमें लिखूंगा जो ये नॉर एपिनेफ्रिन हार्मोन है, इसमें मैं ये डेफिनेशन लिख सकता हूं, it is secreted normally and it maintains, ये क्या मेंटेन करता है, क्या मेंटेन करता है? Normal blood pressure, normal BP का मतलब होता है blood pressure and heart beat, heart beat, ठीक है, हाँ नॉर्मली। अब जो दूसरा हार्मोन है उसका क्या नाम है? एपिनेफ्रिन या एड्रीनलिन हार्मोन। ये बेटा कहां से निकलता है? सुनो, फॉर एग्जांपल बेटा जब, हाँ मिसाल के तौर पर कोई इमरजेंसी मैंने सुनी, जैसे मैं जंगल में बैठा हूं, अचानक मुझे शेर पे नजर पड़ी, क्या मैं हंसने लगूं? नहीं। फिर बेटा मेरी हार्ट बीट तेज हो जाएगी, मेरा बेटा पल्स रेट मेरी तेज हो जाएगी, ब्लड प्रेशर तेज हो जाएगा, मैं रेड कलर का हो जाऊंगा, बॉडी से हीट ज्यादा निकलेगी। आपको अल्लाह की कसम है, जरा बात करो, क्या ये नॉर्मल है? नहीं। हाँ इसी तरह बेटा मेरा एग्जाम है, एग्जाम के बाद रिजल्ट आ गया, अचानक से मेरा दोस्त आ गया, वही तो ये बुरी खबर सुनाएगा, उसने मुझे बताया वो रिजल्ट है। जब बेटा मैंने रिजल्ट की बात सुनी, क्या होता है? ए दिले नादान को धक धक हो जाता है बेटा, तेज हो जाती है हार्ट बीट, ब्लड प्रेशर तेज होता है, हार्ट रेट तेज होती है, पल्स रेट तेज होती है। समझ में आया? इसका मतलब है बेटा जब आप कोई अच्छी खबर सुनते हो, कोई एक्साइटमेंट सुनते हो, तो उस वक्त क्या होता है? हार्ट रेट तेज हो जाती है, सब कुछ तेज, यानी कि ब्लड प्रेशर तेज हो जाता है, हार्ट रेट तेज, पल्स रेट तेज। ये कौन करता है बेटा? जब आप जब आप कोई एक्साइटमेंट सुनते हो उस वक्त बेटा जो एड्रीनल मेड्यूला है, एड्रीनल मेड्यूला से एक हार्मोन निकलता है, उसका नाम है एड्रीनलिन। क्या नाम है? एड्रीनलिन, या इसी का नाम है एपिनेफ्रिन। एपिनेफ्रिन हार्मोन जब बेटा आपने एक्साइटमेंट खबर सुनी, चाहे अच्छी हो या बुरी हो, एक्साइटमेंट वाली खबर सुनी, एड्रीनल मेड्यूला से हार्मोन निकलता है एड्रीनलिन। एक्साइटमेंट के वक्त ये एड्रीनलिन हार्मोन गया ब्लड में, और जब ब्लड में गया, ब्लड के जरिए हार्ट के पास गया, हार्ट को बोलता है धक धक तेज करो, हार्ट बीटिंग तेज करो, जिसकी वजह से हार्ट बीट तेज हो जाती है, जिसकी वजह से पल्स रेट तेज हो जाती है, जिसकी वजह से ब्लड प्रेशर क्या हो जाता है, ज्यादा ज्यादा हो जाता है। इसी की वजह से बेटा सब कुछ यानी कि ब्लड प्रेशर तेज हो जाता है, हार्ट रेट तेज हो जाती है, पल्स रेट तेज हो जाती है। समझ में आया कौन करता है? एड्रीनलिन। बेटा एड्रीनलिन को ही एक्चुअल में हार्मोन ऑफ इमरजेंसी बोलते हैं, क्योंकि इमरजेंसी के वक्त निकलता है। रिजल्ट आया, किसी ने खबर सुनाई, ये इमरजेंसी है, बेटा कौन निकलेगा? इसका मतलब हाँ जो एड्रीनल मेड्यूला है, एड्रीनल मेड्यूला दो हार्मोन्स निकलते हैं। पहला हार्मोन उसका नाम है नॉर एपिनेफ्रिन, नॉर्मली निकलता है, normal heart rate, normal heart beating करता है maintain, normal blood pressure. But दूसरा हार्मोन कौन है? एपिनेफ्रिन। एपिनेफ्रिन क्या करता है? एपिनेफ्रिन जब बेटा एक्साइटमेंट खबर हम सुनते हैं, अच्छी खबर सुनते हैं, बुरी खबर सुनते हैं, एक्साइटमेंट वाली खबर सुनते हैं, तो कौन निकलता है? एपिनेफ्रिन निकलता है। एपिनेफ्रिन हार्ट के पास जाता है, ये हार्ट बीट तेज करता है, ये बेटा पल्स रेट तेज करता है, ये ब्लड प्रेशर तेज करता है। इसलिए बेटा इस एपिनेफ्रिन का हम नेक्स्ट वाला नाम क्या देते हैं? Hormone of emergency, always also called as Hormone of emergency, E M E R G E N C, hormone of emergency बोलते हैं। समझ आया ना? हाँ बेटा, कब निकलता है? It increases heart rate plus pulse, heart rate pulse को क्या करना है? तेज। इसी के साथ बेटा हमारा जो Adrenal Gland है, ये Adrenal Gland शरीफ आज कंप्लीट हो जाता है। वाले lecture में हम मिलते हैं दो ग्लैंड्स के साथ, कौन कौन? एक टेस्टीज, एक ओवरीज, ठीक है। तो तब इंशाल्लाह एंडोक्राइन सिस्टम खत्म हो जाता है। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज, अस्सलाम वालेकुम, बाय। मतलब शाम तक ژٕ गژھکھ نہٕ लागुन ये ब्याक कैमरा, यह गژھِ सिस्टम सोरे बिहत, मे छना चैन पाए।